Hello friends, मैं कमलेश, आप देख रहे हैं study material A to Z। Airforce group C दोस्तों बहुत ज़्यादा यहाँ पे गलत यहाँ पे हो रहा है। तो आज हम बात करेंगे आपके एक तो सबसे बड़ा डाउट की जो जामनगर स्टेशन है उसका कंप्लीट मैं यहाँ पे जितने भी कैंडिडेट हैं जिनका 29 जुलाई को आपको अगर हम बात करें तो दोस्तों काफ़ी सारे कैंडिडेट थे जिन्होंने एग्ज़ाम दिया है, लेकिन किसी भी कैंडिडेट का नाम ना आना ये क्या साबित करता है। मैंने वहाँ पे कॉल सेंटर पे भी बात की थी दोस्तों, उसके बारे में भी मैं आपको बताने वाला हूँ। तो जो भी कैंडिडेट नए हो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर कर लीजिएगा। और दोस्तों यहाँ पे एक जामनगर का ही कैंडिडेट है जिनका 25 जुलाई को एग्ज़ाम कंडक्ट करवाया गया था, लेकिन दोस्तों उनका भी वही सिचुएशन है जो मैंने कल आपकी दी थी। भाई का कंप्लीटली यही है कि हम केस करेंगे क्योंकि हमारा पेपर बहुत ही अच्छा गया था और ये सारी चीज़ें हैं आपके फुल डिटेल में हम बात करेंगे, क्योंकि हो सकता है कि दोस्तों आप भी इस प्रकार की गलती कर दो, फिर जो हो आपको पछतावा होगा। तो मैं हर कैंडिडेट तक ये बातें जो हो रखना चाहता हूँ। मैंने कल वीडियो रखी थी, उसमें बहुत अच्छा आपका हेल्प रही, लेकिन इस भाई का भी यही मानना है कि मुझे भी एक सजेशन करो, क्या मुझे कोई जो इंसाफ मिलेगा। तो भाई सभी इस बात का थोड़ा सा अपना अपना जो पॉइंट ऑफ व्यू है, अपना जो भी एक्सपीरियंस रहा है, आप शेयर ज़रूर करना कमेंट बॉक्स में, तो इससे जो हेल्प हो जाएगी। और एक जो सबसे बड़ी हेल्प आपसे चाहिए वो है दोस्तों, जिन कैंडिडेट का जामनगर में skill test and PFT conduct हुआ था, उनको अगर किसी प्रकार का आपको नंबर दिया गया है और आपको अगर नंबर नहीं दिया था उन्होंने अब आते वक्त, लेकिन जिन आपके PFT और जो स्किल हुआ था उसमें आपको कॉल ज़रूर की होगी। देखिए मैंने जो कॉल सेंटर था वहाँ पे उनसे बातचीत की थी, तो उनका यही है कि वो कॉल अटेंड नहीं कर रहे थे, लेकिन जो PFT और स्किल के लिए भाई जामनगर वाले कैंडिडेट को काफ़ी सारे कैंडिडेट को मैसेज और कॉल आई थी। तो एक बार दोस्तों सभी कैंडिडेट यहाँ पे जामनगर स्टेशन का अपना जो है दोस्तों यहाँ पे नंबर ज़रूर सेंड करना मुझे, और मैं उस भाई को भी नंबर देना चाहता हूँ। कॉल सेंटर वाला मैंने दे दिया है कि आपको जो हो बात कैसे करवाई जाएगी वो सारी चीज़ें मैं तो चलिए ना दोस्तों मैं जब यहाँ पे आपको बता देते हैं कि आपकी सबसे बड़ी गलती क्या थी कि मैंने एक वीडियो डाली और मैंने सोचा हो सकता है कि ये एक ही कैंडिडेट हो, लेकिन मेरे भाई मैक्सिमम कैंडिडेट की यहाँ पे यही क्योरी है कि कोई ना कोई उनकी जो गलती यहाँ पे कर ही रखी है। तो यहाँ पे ऐसे कैंडिडेट 5-4 मिल चुके हैं जिनके एडमिट कार्ड वाला भी प्रॉब्लम सबसे ज़्यादा रहा कि उनका सिलेक्शन होने के बावजूद भी एडमिट कार्ड जो बाद में आ रहा है। क्या यार ये कंडीशंस है, आप खुद देखेंगे। सर 25 जुलाई को मेरा एग्ज़ाम कंडक्ट हुआ था, लेकिन 28 अगस्त को उसमें स्किल का डेट लिखी गई थी, लेकिन यहाँ पे 30 को इनका यहाँ पे एडमिट कार्ड जो पोस्टमैन के द्वारा दिया जाता है। हो सकता है कि भाई पोस्टमैन की गलती है, लेकिन गलती भाई एयरफोर्स की सबसे बड़ी गलती है। जामनगर स्टेशन पे हर कैंडिडेट को कॉल एंड मैसेज किए गए थे, तो इस भाई को क्यों मैसेज और कॉल नहीं किया गया, डायरेक्ट एडमिट कार्ड क्यों भेजा गया भाई? ये चीज़ आप हमें बताइए, क्या गलती है भाई? इस भाई को ना तो मैसेज किया इन्होंने, ना ही कॉल किया। तो ये कोई एक स्टेशन ऐसा नहीं है जामनगर ही, कल हमने मुंबई वाला देखा था, उसमें तो लगभग सभी कैंडिडेट को यही कंडीशन देखने को मिली थी, लेकिन जामनगर के जितने भी कैंडिडेट थे ना भाई, सभी को कॉल एंड मैसेज किया गया था। तो कॉल अगर मैसेज अगर कॉल जीमेल जो भी अगर होता तो भाई फोटोकॉपी निकलवा कर जा सकते थे, लेकिन कुछ भी इनके द्वारा नहीं जो यहाँ पे सेंड किया गया। तो भाई के द्वारा कुछ डिसीजन भी यहाँ पे मुझे पूछा भी गया था कि सर क्या करूँ, क्या कुछ हो सकता है। तो आप भी थोड़ा सा बताइए कि दोस्तों यहाँ पे मुझे कि दोस्तों आप भी हमें बताइए कि जो अगर हम इन पे कोई भी ऐसी, मतलब मैंने पहले बोला है कि आप कार्रवाई ना करके तो उनसे बातचीत करने की कोशिश कीजिए। फिर तो देखिए भाई नौकरी का सवाल है, यहाँ पे आपको पता है यहाँ पे मेरिट में नाम जो कि आ जाएगा क्या। तो अगर मैं जहाँ तक जितना भी अभी एक्सपीरियंस है कि स्किल और अगर पीएफटी में भाई वो आउट कर देंगे तो मेरिट कहाँ से, तो यहाँ पे मुझे नहीं लगता कि आपका मेरिट में नाम आ जाएगा। तो आप भी एक बार बता दीजिए भाई, भाई को भी थोड़ा यकीन हो जाए। अगर हम केस करते हैं तो क्या सर इसका सॉल्यूशन मिल सकता है क्या? तो देखिए अगर केस करोगे तो ये भी देखिए डिपेंड करता है एयरफोर्स पे, लेकिन उनका दबाव बढ़ेगा तो कहीं ना कहीं आगे आने वाले कैंडिडेट को और दोस्तों यहाँ पे आपको भी बेनिफिट होगा, कोई ना कोई सॉल्यूशन ज़रूर मिलेगा इसका। तो मैं कहता हूँ कि ये आपका लास्ट होना चाहिए, कि आपकी लास्ट प्रायोरिटी होनी चाहिए कि आपको केस करना चाहिए। लेकिन आपको कोशिश दोस्तों यहाँ पे कोशिश तो करनी चाहिए कि आपको कहीं ना कहीं एयरफोर्स के द्वारा बातचीत हो जाए। तो वो क्या कहते हैं, पहले आप प्रूफ ले लो कि भाई अब अगर वो बोलते हैं कि भाई हमने तो सब कुछ सही किया है लेकिन आपकी गलती है, तो फिर आप जो कोई एक्शन ले सकते हैं। तो ये थी दोस्तों आपके। अब बात करते हैं जो अन्य कैंडिडेट है। 29 जुलाई का मुझे कोई भी कैंडिडेट ऐसा नहीं मिला और बार बार यही बात बोल रहे हैं कि सर मेरा रिजल्ट नहीं आया। अगर कोई भाई कमेंट बॉक्स में बताइए कि जिनका रिजल्ट आया हो, जिनका स्किल के लिए एडमिट कार्ड आया हो, 29 जुलाई का कोई कैंडिडेट हो, तो भाई प्लीज़ सभी कैंडिडेट अपना मैसेज ज़रूर करना, जितने भी कैंडिडेट हैं 29 जुलाई को जिन्होंने एग्ज़ाम दिया था। तो ये एक बहुत बड़ा दोस्तों यहाँ पे इश्यू चल रहा है कि एयरफोर्स ने 29 जुलाई वाले क्या एक भी कैंडिडेट सेलेक्ट नहीं हुआ ना मुझे मिल रहा है। मुझे बार बार इतने सारे कैंडिडेट हैं 29 जुलाई के कि सर मेरा पेपर बहुत अच्छा हुआ था, 38 39 सही है, लेकिन फिर भी उनका रिजल्ट क्यों नहीं आया भाई, क्या हो क्या रहा है भाई, इसका थोड़ा सा हमें अपडेट चाहिए। तो आप थोड़ा सा साथ दोगे तो भाई अपडेट मिलेगा। अगर किसी का भी 29 जुलाई को स्किल और पीएफटी था तो भाई एक बार व्हाट्सअप ज़रूर कर देना, नंबर आपको मैंने बताए थे, यही नंबर आपके यहाँ पे हमारे रहते हैं। तो भाई यही है। और देखिए मुझे किसी का नहीं मिला है 29 जुलाई का कैंडिडेट का। तो आप सभी दोस्तों इस वीडियो को इतना शेयर करो कि हर कैंडिडेट तक बात पहुँच जाए। तो मैं चाहता हूं कि हर कैंडिडेट तक दोस्तों इन्फॉर्मेशन इसी प्रकार मिलती रहे और मैं आपकी ऐसे ही हेल्प करता रहूं। और जो भी कैंडिडेट नए आए हैं भाई चैनल को तो सब्सक्राइब कर ही लो, आपको हेल्प भी की जाती है और आपको हर वीडियो भी मिल जाती है जिसमें आपका हर एक डाउट क्लियर किया जाता है। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो। और टेलीग्राम पे नहीं जुड़े हो तो भाई टेलीग्राम पे जुड़ जाओ, लिस्ट वगैरह आपको सारी चीज़ें वहाँ पे अपडेटेड मिल जाती है। इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर लो, क्योंकि इंस्टाग्राम पे भी भाई अपने जितना सपोर्ट अच्छा होगा तो भाई हम जो कहीं ना कहीं ये सारी चीज़ें कर पाएंगे। 40 आउट ऑफ 38 आ रहे हैं, फिर भी नहीं हुआ। तो भाई 38 वाले कैंडिडेट के मैंने देखे हैं कि कॉल मैसेज का भी कई आ चुके हैं। तो ये एक थोड़ी सी दोस्तों यहाँ पे गलती है। आप बताइए कि 29 जुलाई वाले कैंडिडेट का भाई रिजल्ट किसी का आया है क्या? जिनको कॉल वगैरह कुछ भी आया है तो आप सभी कमेंट बॉक्स में डालिएगा। तो गाइज मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद।